हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले केवल एक स्टॉक के बारे में एंड उसका नाम है RELIANCE इंडस्ट्री। सबसे ज़्यादा कमेंट सेक्शन में मुझे पूछा गया है तो इसी स्टॉक के बारे में पूछा गया है, सर यहाँ पे बार बार यहाँ पे गिरावट हो रही है, सो यहाँ पे क्या एग्जैक्टली दिक्कतें हैं, तो इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी आप लोगों को यहाँ पे सीखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों ओवरऑल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा दोस्तों कल है सैटरडे का दिन एंड सभी लोगों को पता है कि इस दूसरे चैनल के ऊपर StockMarketClasses के ऊपर साढ़े दस बजे एक ज़बरदस्त वीडियो यहाँ पे आता है। सो, इस वक्त का जो टॉपिक है आप लोगों का सबसे फेवरेट टॉपिक है, आप लोगों ने देखा होगा कि पोर्टफोलियो से रिलेटेड बहुत सारे लोग पूछ रहे थे सर खुद का पोर्टफोलियो कैसे बनाएं, तो उससे रिलेटेड सब कुछ ए टू जेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे बनाने का पोर्टफोलियो, कितने स्टॉक होने चाहिए, क्या पेनी स्टॉक होना चाहिए, मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट कितना होना चाहिए, टाइमिंग क्या होनी चाहिए। सो ए टू जेड जितनी भी यहाँ पे चीज़ें हैं वो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे इस वीडियो में बनाई है। सो कल 21 नवंबर को साढ़े दस बजे इस चैनल के ऊपर ज़रूर आ जाना है। इस मतलब कौन से चैनल के ऊपर, स्टॉक मार्केट के क्लासेस इस चैनल के ऊपर, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड सबसे पहले अगर आप लोग देखोगे आज का टॉप लूजर भी हम लोग को RELIANCE ही देखने को मिला है। एंड RELIANCE की अगर हम लोग बात करें तो साढ़े तीन परसेंट की गिरावट, बहुत ही बड़ी गिरावट है, हम लोग इसको जरूर कंसिडर कर सकते हैं। 1900 के ऊपर ही हम लोग को ये क्लोज होते हुए देखने को मिला, जो कि एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंट लेवल आप चाहो तो यहाँ पे बोल सकते हो। सो यहाँ पे बार बार हम लोग को RELIANCE इंडस्ट्री से प्रेशर होते हुए देखने को मिल रहा है। मतलब अगर RELIANCE इंडस्ट्री अगर हरे निशान में चलता सो हमारे बाजार की जो तेज़ी है वो हम लोग को और भी ज़बरदस्त देखने को यहाँ पे मिल सकती थी। बट एनीवेज यहाँ पे जो सवाल मुझे यहाँ पे पूछे जा रहे हैं, सर अभी हम लोग क्या करें, क्या एग्जिट करने में भलाई है, या फिर पूछा जा रहा है कि बार बार यहाँ पे नीचे ये गिरावट क्यों हो रही है, तो उसके पीछे का कारण क्या है। सो दोस्तों अगर देखा जाए तो इससे पहले भी मैं आप लोगों को 10 बार वो कारण बता चुका हूँ, वही यहाँ पे मेजर कारण हम लोगों को बार बार देखने को मिल रहे हैं। पर दोस्तों सबसे पहले अगर हम लोग कोई इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे कवर करेंगे तो रिटर्न के हिसाब से जो चीज़ें यहाँ पे हैं उसको कवर करेंगे। मतलब आप लोग देख सकते हैं एक दिन में, एक हफ्ते में, एक महीने में, तीन महीने में यहाँ पे हम लोग को RELIANCE इंडस्ट्री में नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। तीन महीने की बात करें तो लगभग 10% के आसपास की गिरावट हम लोग को यहाँ पे क्लियर कट देखने को मिल रही है। एक महीने की भी बात करें तो लगभग 11 से 12% की गिरावट है। एक हफ्ते की बात करें तो लगभग 5% रफली बोल सकते हैं। एक दिन की लगभग साढ़े तीन परसेंट के आसपास की गिरावट हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें नेक्स्ट सेकेंड स्टेज की, छः महीना एंड उसके आगे एक साल, दो साल या फिर तीन, चार, पाँच या फिर दस साल। सो यहाँ पे जब हम लोग देखते हैं तो कहानी कुछ और ही है। मतलब बताने का मकसद क्या है, ये जो मैं आप लोगों को टेबल बार बार दिखाता हूँ इसका अर्थ एक ही होता है बताने का कि जितना आप लोग लंबा खेलोगे उतना ही आप लोग ये हरे निशान वाले पैटर्न में आ जाओगे। अगर आप लोग यहाँ पे फर्स्ट स्टेज पे हो, मतलब किन लोगों ने अभी एंटर किया है एक महीने में, एक हफ्ते में, तीन महीने में, सो डेफिनेटली आप लोगों को पेन ज़रूर देखने को मिलेगा। मैं इससे पहले भी ये दस बार दोहरा चुका हूँ कि Stock Market में अगर आप लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में आते हो सो 250 दिन में से 230 दिन पोर्टफोलियो में जो शेयर रहेगा वो आपके अगेंस्ट रहेंगे। जब आप इनिशियल स्टेज में हो, जब आप लोगों को तीन से चार साल हो जाते हैं मार्केट में, उसके बाद आपका पोर्टफोलियो डेवलप होना शुरू हो जाता है, तब आप लोगों को 20 परसेंट का बाद में 18 परसेंट पंद्रह परसेंट देखने की आदत होगी। बट अगर आप लोग इनिशियल स्टेज में हो सो डेफिनेटली ये हर किसी स्टॉक के साथ आप लोगों को देखने को जरूर मिलेगा। वहाँ पर टीसीएस भी अगर आप लोग देखोगे तो लगभग उनतीस मतलब 2900 तक गया था, अभी लगभग हम लोग को 2600 700 के करीब देखने को मिलता है। सो वहाँ पे भी लाल निशान है। इसका अर्थ ये नहीं होता है कि स्टॉक हर कोई स्टॉक खराब हो गया। जैसे मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूँ, Stock Market में जो रैली रहती है, आप लोगों ने बजाज फाइनेंस एंड फिनसर्व देखा, लगभग छः से सात सा, सात महीने वो स्टॉक हम लोग को लॉस में ही देखने को मिल रहे थे, जिन लोगों ने हायर लेवल पे खरीदा था। आज सारे लोग वो प्रॉफिट में चल रहे हैं, या फिर हम कह सकते हैं एट पार आ चुके हैं। सो दोस्तों ओवरऑल कहानी घूम फिर के वहीं पे आने वाली है कि अगर आप लोग अभी अभी एंटर कर लिए तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी ही, आपके पास कोई चॉइस नहीं है। ऐसा नहीं होगा कि आज आप लोग एंटर करोगे एंड वो स्टॉक 500-600 पॉइंट भाग जाएगा। अगर भाग गया तो अच्छी बात है, लक की बात है, बट आप लोगों को ये आदत होनी चाहिए कि आप लोग अभी अभी एंटर कर चुके हो। जो लोग यहाँ पे पुराने, जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं तो 2014 से, उससे पहले भी हम लोगों ने RELIANCE इंडस्ट्री में बाइंग की थी, मतलब 5 साल पुरानी मेरी होल्डिंग है, आप देख सकते हो, आराम से ही यहाँ पे रिटर्न मिल रहे हैं। सिर्फ फर्क इतना है कि पहले 320% दिख रहे थे, अभी 300 दिख रहे हैं, या फिर 340 दिख रहे थे, अभी 300 दिख रहे हैं, बस इतना ही फर्क है। सो ओवरऑल ये कहना चाहूँगा, जो लोग निकलने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं लॉस में, तो मुझे ऐसा लगता है कि लॉस में निकलने की कोशिश मतलब एक बेवकूफ़ी वाली बात है। आप लोग अभी अभी मार्केट में आए हो एंड अभी अभी निकलने की बात करोगे तो शायद से आप लोग यहाँ पे गलत जा सकते हो, ये ऐसा मेरा मानना है, बाकी मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ। सो ये तो बात हो गई जो लोग पूछ रहे थे क्या हम लोगों ने निकलना चाहिए। अभी हम लोग आ जाते हैं सर यहाँ पे गिरावट क्यों हो रही है, मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को कोई नया रीज़न यहाँ पे मेरी तरफ से मिलने वाला है। फिर भी हम लोग इस पॉइंट को जरूर कवर करेंगे। एंड जैसे मैंने आप लोगों को कहा, देखिए कभी-कभी ना रीज़न लेट भी आ जाते हैं, हो जाता है कभी-कभी किसी के पास जल्दी पहुंच जाते हैं, तो आप लोगों को किसी दूसरे के वीडियो के ऊपर भी शायद से ऐसा रीज़न मिल सकता है कि आज RELIANCE इंडस्ट्री में कोई गिरावट है, उसके पीछे का कारण मिल सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है, शायद से मैं उसके बाद भी कवर कर लूँ। बट अभी तक की अगर हम लोग बात करें तो जो ही मेन रीजंस रहते हैं वही मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। सो दोस्तों जैसे कि आप सभी लोगों को पता है RELIANCE इंडस्ट्री का मेन अगर हम लोग डिवीजन कर दे यहाँ पे तो तीन ही बिजनेस में आ जाता है। पेट्रोकेमिकल्स की अगर हम लोग बात करें सो सबसे पहले आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे सऊदी अरेमको की जो डील है वो अभी तक हम लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन मार्क ही देखने को मिल रहा है, राइट। तो इसके चलते भी हम लोग कह सकते हैं अनसर्टेनिटी है RELIANCE के स्टॉक से रिलेटेड। देखिए स्टॉक खराब नहीं है, स्टॉक ऑलरेडी सभी लोगों को 30-40% रिटर्न देके हो चुका है। छः महीने की भी मैं बात करूँ सो आज भी लोग 30% से ज़्यादा के रिटर्न्स में है। वो छोटा मोटा यहाँ पे गिरावट आता रहेगा जो कि एक स्टॉक का नेचर है। बट अगर हम लोग बात करें तो अगर आप लोगों को रीज़न चाहिए तो वही रीज़न जैसे मैंने कहा कि उनका बिजनेस पेट्रोकेमिकल से रिलेटेड अभी भी स्ट्रगल कर रहा है एंड सऊदी अरब से रिलेटेड कोई भी डील से रिलेटेड आगे हम लोग को बात मूव होते हुए देखने को नहीं मिल रही है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें जियो की तो जियो का बिजनेस बहुत ही शानदार चल रहा है, कोई भी यहाँ पे दिक्कतें नहीं है। बट फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत निकालनी है तो आप लोग ये दिक्कत बोल सकते हैं कि वोडाफोन आइडिया का सर्वाइवल, दैट्स इट. और आपके पास और कोई वजह नहीं है बोलने के लिए, सिर्फ ये ज़बरदस्ती वाला रीज़न हम लोग बोलते हैं ना एग्जाम में कैसे ज़बरदस्ती वाला आंसर लिखते हैं, वैसे अगर आप लोगों को चाहे तो आप लोग जियो के यहाँ पे माध्यम से ये सारी चीज़ें ऐसे बोल सकते हो। प्रॉब्लम एक्चुअल में आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे RELIANCE RETAIL में उनके एक्चुअल बिजनेस में नहीं है, वो आप सभी लोगों को पता है फ्यूचर ग्रुप से रिलेटेड। एंड अमेजॉन इस बात को खींचते ही जा रहा है, खींचते ही जा रहा है एंड कोई भी यहाँ पे रास्ता फ्यूचर ग्रुप को देखने को ही नहीं मिल रहा है। और आप सभी लोगों को पता है कि अमेजॉन यही चाहता है जितना इसको डिले किया जाए उतना RELIANCE इंडस्ट्री का जो शेयर है उस वो हम लोगों को कंसल्टेशन फेज में देखने को मिलेगा या फिर नीचे जाते हुए देखने को मिलेगा। ये इससे पहले भी बोला है, आज भी आप लोग देख सकते हैं। ये अगर डील जो खींचातानी है अगर ये और एक हफ्ता चल गई तो ये थोड़ा सा और नीचे आ सकता है, राइट, क्योंकि यहाँ पे मूवमेंट आने के लिए चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। इनफैक्ट फ्यूचर रिटेल ने हाईकोर्ट को ये भी बोल दिया है कि अमेजॉन ईस्ट इंडिया कंपनी जैसा बिहेव कर रही है। आप लोग चाहो तो चेकआउट कर सकते हैं, आप लोगों को ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। सो इसी के चलते हम लोग कह सकते हैं कि ये जो एक डेवलपमेंट से रिलेटेड पाथ यहाँ पे क्रिएट हो रहा था उसमें हम लोग को थोड़ी सी बाधा यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंड आप सभी लोगों को पता है कि स्टॉक्स कभी भी ज़बरदस्त चलते हैं तो उसके बाद उनको रीज़न चाहिए होता है गिरने के लिए, तो ये एक रीज़न मिल गया। सो डेफिनेटली उसको पकड़ के अभी हम लोग को जो लोग यहाँ पे फटाफट प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते थे तो उन्होंने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग वैसे कर ली है। सो दोस्तों ये वजह जैसे मैं आप लोगों को बताया कोई नई वजह नहीं है, बट आप बार-बार पूछते तो मैं आपको बार-बार आंसर यही दूंगा क्योंकि अननेसेसरी और कोई भी वजह यहाँ पे नहीं है। वापस ये भी कहना चाहूँगा दोस्तों कितना गिरेगा, बहुत सारे लोग ये भी पूछते रहते हैं। सो दोस्तों ये जो डील है अमेजॉन से रिलेटेड, ये जो ट्रायंगुलर बना है, जितना स्ट्रेच होते रहेगा वो RELIANCE इंडस्ट्री आप लोगों को एक दायरे में ही कंसोलिडेशन फेज में देखने को मिलेगा। ज़्यादा कोई आप लोगों को एक्सपेक्टेशन फिलहाल तो यहाँ पे देखने को मिलेगी until and unless Saudi Aramco की से और से कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ जाए, नंबर वन। नंबर टू, अगर ये केस का मामला कुछ सुलझ जाए, राइट, या फिर अगर हम लोग नंबर थ्री की अगर हम लोग बात करें तो और एक यहाँ पे रीज़न है, जैसे कि RELIANCE RETAIL में कोई बड़ा इन्वेस्टर आ जाए। मैंने बीच में एक वीडियो भी बनाया था कि कौन से पोटेंशियल इन्वेस्टर RELIANCE RETAIL में हिस्सेदारी खरीद सकते हैं। डिटेल में एक वीडियो था, क्योंकि जिन लोगों ने जियो में हिस्सेदारी खरीदी है मैक्सिमम वही हम लोग को रिटेल में हिस्सेदारी उठाते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो उसमें से अगर किसी का नाम सामने आ जाए तो एक पॉसिबिलिटी बनती है कि इनमें हम लोग को रैली देखने को मिल जाए। वरना देखा जाए तो दोस्तों वापस कहना चाहूँगा, ये जो थिंकिंग पैटर्न इसको थोड़ा सा चेंज कर लो। आप देख सकते हो छः महीने भी अगर आप देखोगे चार्ट पैटर्न को, ये देखिए 31.90, 32% के आज भी पॉजिटिव रिटर्न है। छः महीने की भी अगर हम लोग बात करें सो बार बार ऐसा नहीं होता कि शेयर ऊपर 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 एंड ऊपर ही जाएगा, ऐसा कभी भी नहीं होता है। मतलब रिटेल निवेशक ये चाहते हैं कि शेयर, मतलब बोलते हैं ना, 800 का शेयर लगभग 2000 के ऊपर चला गया, उसके बाद वो दो उधर ही रहे, उसके बाद वो नीचे नहीं आना चाहिए, उसके बाद वो ढाई हज़ार होना चाहिए, उसके बाद वो तीन हज़ार होना चाहिए। सो दोस्तों वो होगा ज़रूर, बट उसके लिए टाइम लगता है, वो एक कंसोलिडेशन फेज रहती है। एंड ये जो बातें ना वो कोई बिल्कुल नई बातें नहीं। मैं पाँच साल का चार्ट पैटर्न दिखाना चाहूँगा, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ये देखिए RELIANCE का ही चार्ट पैटर्न है। यहाँ पे जो आपको गिरावट देखने को मिल रही है ये तो कोविड वाली गिरावट है, इसको हम लोग इग्नोर ही कर देते, कोई वैल्यू नहीं है। चलो, क्योंकि हम लोगों को पता है पूरा मार्केट ही गिरा था। चलो यहाँ की गिरावट देख लेते, इससे पहले कि ऐसी कोई गिरावट थी।
सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने डेट भी यहाँ पे कैलकुलेट किए, अप्रैल से लेकर अगस्त 2019 की बात करें तभी भी इसमें 15% की गिरावट थी। कितनी? 15% की गिरावट। मैं बिफोर कोविड की बात कर रहा हूँ, ये सिर्फ दिखाने के लिए कि इसके पहले भी ऐसी गिरावट हो चुकी है। गिरावट होना ये Stock Market में एक आम बात है, आम बात, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। हर स्टॉक आप लोगों को गिरते हुए देखने को मिलेगा। सो इसका अर्थ ये नहीं होता कि हर वक्त आप लोग लॉस में निकलो। ये देखिए एक यहाँ पे गिरावट दिखाई, चलो यहाँ पे भी एक बार चेक कर लेते हैं, मतलब आपकी तसल्ली हो जाएगी कि ये कोई नई बात नहीं है। देख लेना आप लोग भी यहाँ पे बारह साढ़े बारह परसेंट के आसपास आप लोगों को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही होगी। मतलब आप देख सकते हैं रफली मैं बता रहा हूँ नौ परसेंट के आसपास एग्जैक्टली देखा जाए तो बारह परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट है। 2018 की मैं बात कर रहा हूँ। सो 2018 में भी लगभग बारह पंद्रह परसेंट, दो हज़ार उन्नीस में भी बारह पंद्रह परसेंट। सो ये गिरावट होना ये कोई नई बात नहीं है, शायद से आपके एक्सपीरियंस के लिए नई बात होगी क्योंकि आपने पैसा फर्स्ट टाइम यहाँ पे इन्वेस्ट किया होगा। सो यही कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर Stock Market में अगर आप लोग आते हो तो आप लोगों को इस सारी चीज़ों की आदतें होनी चाहिए। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता ये अठारह सौ भी आ जाए या फिर सत्रह सौ भी आ जाए, राइट। ऑब्वियसली रीज़न उसके पीछे का कोई बड़ा रीज़न नहीं होना चाहिए, इंटरनल इशू नहीं होना चाहिए। अगर नॉर्मल रीज़न है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि नॉर्मल रीज़न से अगर वो स्टॉक आठ सौ पे भी आ गया, सो आप लोगों ने देख लिया वो क्या हो गया, डायरेक्टली दो हज़ार पे वापस चला गया। नॉर्मल रीज़न मतलब सबके लिए कॉमन होना चाहिए, राइट। तो यही कहना चाहूँगा दोस्तों, कोई पैनिक की ज़रूरत मुझे तो यहाँ पे नज़र नहीं आती है, राइट। अभी तक तो जितने भी चीज़ें मैंने यहाँ पे देख ली, अगर कोई न्यूज़ सामने आ जाए, शायद से मैं वीडियो अभी बना रहा हूँ, कोई तो न्यूज़ अभी फ्लैश हो गई होगी, तो डेफिनेटली मैं वापस इसके ऊपर आज ही वीडियो बना के आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। बट ओवरऑल वीडियो क्लोज करने से पहले यही कहना चाहूँगा कि ऐसी छोटी मोटी पाँच दस परसेंट से गिरावट से अगर आपको डर लगता है तो माफ़ कीजिएगा, Stock Market आपके लिए नहीं है, क्योंकि देखा जाए तो ये नंबर वन स्टॉक है, लार्ज कैप वाला स्टॉक है। सो ऐसी गिरावट होना एक आम बात होती है जिसका आदत आप लोगों को होनी चाहिए। एंड नंबर टू, जैसे मैंने आपको बताया कि सर रीज़न क्या है, रीज़न क्या है, तो मैं रीज़न बता चुका हूं दोस्तों। Stock Market में ऐसे अप डाउन अप डाउन यहाँ पे चलते रहते हैं। अभी एक्चुअल में गिरावट देखने को मिल रही है, अभी एक्चुअल में कोई इशूज चल रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये सारी अप डाउन बार बार चलते रहते हैं। जैसे हम लोग स्टॉक क्यों भाग रहा है इसके पीछे की वजह नहीं ढूंढते, वैसे स्टॉक क्यों गिर रहा है ये भी मतलब एक नॉर्मल इसमें मैं बात कर रहा हूँ, वो भी आप लोगों ने यहाँ पे हजम करने आना चाहिए आप लोगों को। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट मटेरियल चीज़ें थी मैंने आपको कवर करके बता दिए, रीजन भी बता दिए। यहाँ पे क्या बड़ी गिरावट हो सकती तो मैंने आपको बता दिए, दो ही कारण है। तो कारण नंबर एक है कि सऊदी अरबको की डील अगर कैंसिल ही हो जाती है, उसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट आ जाता है, सो एक गिरावट आ सकती है। या फिर सेकंड रीज़न है RELIANCE RETAIL से रिलेटेड, अगर अमेजॉन केस जीत जाता है तो डेफिनेटली यहाँ पे गिरावट आ सकती है। बट इससे मुझे ये नहीं लगता कि RELIANCE इंडस्ट्री बर्बादी हो गई, वो डेफिनेटली अपने मंजिल तक जरूर पहुंचेंगे, बट उनको टाइम लग जाएगा। सो इनफैक्ट वो एक खरीदने का मौका रहेगा, बट वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा हिम्मत आप लोगों को जुटानी पड़ सकती है, क्योंकि शेयर में गिरावट थोड़ी सी और भी लंबी देखने को मिल सकती है। सो ये सारी बातें मैंने आप लोगों को पॉसिबिलिटी वाली सारी चीज़ें बताई है। ये अभी तक अगर हम लोग बात करें तो सारी चीज़ें इन प्रोग्रेस हम लोग को देखने को मिल रही है। सो आयो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा, तो जरूर इसको लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।